नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हूँ आपके साहर शुतिश वास्ताओं जम्मू काश्मीर में टेरर एलर्ड के बीच सुरक्षा बल आक्शन में है जंगलों में घात लगाए आतंकियों का सेना के जवान मुतोड जवाब दे रहे है आतंकिय के खिलाब ऑपरेशन में सेना की बटालियन के साथ जम्मू काश्मीर पुलिस भी अब शामल है देखे रियासी कठुआ डूटा नौशेरा आतंक का अगला टागेट कहाँ जम्मू कश्मीर में टेरर अलर्ट है सुरक्षा बल एक्षन में है एंकाउंटर जारी है सर्च ऑपरेशन चल रहा है ज्रोन से निगरानी हो रही है जम्मू कश्मीर की सडकों पर बक्तर बंद गाडियां दोड रही है सेनो और सुरक्षा बल बड़े ऑपरेशन में जुटे हैं क्योंकि देष्षत गर्दों की टोली दीमक की तरह अपने बिलों में कई जुन बना कर बाहर निकली है सरहत बार से घुसपैट कराए आतंकियों के गिरोह जम्मू कश्मीर के जंगलों में घहत लगाए बैठे हैं अब तक चार इलाकी में आतंकियों की आहट के निशान मिल चुके हैं नौ जून से शुरू हुए टेरर अटैक में अब तक जो हुआ है वो खून खौलाने वाला है जम्मू कश्मीर में आतंकियों कैसे कायर हमले को अंजाम दे रहे हैं वो जानी है बारह जून की दुपहर जम्मू के राज़ौरी जिले में नौ शेरा में संदिदों को देखी जाने के बाद से सेक्यूरिटी फोर्स अलर्ट पर है नौ शेरा के कलाल इलाके की घेराबंदी कर सुरक्षा बल सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं 11 जून को आतंकियों ने भद्रवा, पठानकूट मार्ग पर चार राश्रुय राइफल्स और पुलिस की जोइंट चेक पोस्ट पर फाइरिंग की आतंकी हमले में पांच जवान और एक स्पेशल पुलिस आफिसर घायल हो गया 11 जून देश्रत गर्दों ने जमू के हिरानगर के सैदा सुखल गाउं में ग्रामीनों पर पानी नहीं देने पर फाइरिंग कर दी थी आतंकीों के खबर मिलने के बाद मौके पर पहुँचे डी आईजी और एसेसपी पर आतंकीों ने हैंड ग्रेनेड से हमला किया था 9 जून को जमू के कंदा इलाके में शिव खोडी से कटरा जा रही बस पर आतंकीों ने 25 से 30 राउंड फाइरिंग की थी जिसमें ड्राइवर को गूली लगने के बाद बस खाई में जागे दी 9 जून को हुए टेरर अटैक में नौशरत धालूं की मौत हो गई और 41 गायल हुए मतलब ये के सरहत पार बैठे मौत के सौदागर बिलबिलाए हुए है पाकिस्तान की पालतू पल्टन भारत में कतलेयां मचाने के लिए भीजी गई है मगर आतंकी आकाओं के फर्मान पर खून खराबिक और कॉंट्राक्ट लेकर जमू कश्मीर में घूम रहे आतंकियों का खात्मा भी उतनी ही तेजी से हो रहा है अब तक मारे गए देशरत गर्दों का सीधा कनेक्शन पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी से जुड़ता दिख रहा है यह नया इंफिटेटिट ग्रूप है जिस इस लाके में आया है और ज्यादा आतंकियों के चिपल होने की समागी तस्वीरे जमू के कट हुआ में एंकाउंटर में धेर हुए देहशत गर्दों की है आतंकियों के पास से हथियारों का जखेरा बरामत हुआ है आतंकियों के पास दवाईय, पेंगिलर, ड्राइफ फ्रूट्स, चने, चॉकलेट बार, हैंड सेट, एंटिना, एक लाक कैश, M4 कारबाई, AK47 बरामत हुई आतंकियों के पास से जो सामान बरामत हुआ, उससे साफ है कि ये देहशत गर्द, लंबे वक्त तक हमले की प्लैनिंग लेकर भारत में गुसे थी क्योंकि देहशत गर्दों के पास खाने पीने के सामान के साथ, एक लाक कैश भी बरामत हुआ है काओं में दो आतंगवादियों को कल शाम से न्यूट्रलाइज किया गया है, जो ऑपरेशन चला एक मेजर लेवल को ऑपरेशन जिसमें आर्मी, CRPF, पोलीस, SOG और बाकी एजनसी के ऑफिशल और जवान थे लगातार कल शाम से अठारा गंटे की मशकत के बाद दो काओं में आतंग्यों ने किस तरह हमले को अंजाम दिया, चश्मदीद की जुबानी सुनी सुरक्षा बल की मुस्तादी से कश्मीर घाटी के कुपाबड़ा में एक आतंकी की गिरफतारी भी हुई है गिरफतारी आतंकी का नाम शबीर अहमत बताया जा रहा है, आतंकी के पास से सुरक्षा बल को चार हांड ग्रिनेट, एक पिस्तॉल और दस बुलेट भी मिली है गाटी में आतंकीों के पनाह देने वाले भी शिनाक्त की जारी है, उनकी साती आतंकी संगचन टी आरेफ की कुंडिली भी सेना को मिली है टेरर नेटवर्क पा बड़ा पर्दाफाश इस रिपोर्ट में देखें हाफिज मोहमद साही और टेरर प्रफेसर ये आतंकी आका भारत का दुश्मन नमबर वन है पाकिस्तान में खुलम खुला जहर बुझे भाशन बाचने वाला हाफिज साही लाहोर की मस्जिद में बैटकर खूनी फर्मान सुनाता है हाफिज साही ने 26-11 जैसा टेरर अटाक को अंजाम देकर पूरी दुनिया को देहला दिया था लेकिन हाफिज के बनाए और फैलाए आतं की संगठन लशकरे तयबा की कुंडली जैसे जैसे खुलती गए इस आतंती सरकना ने नए नाम से टेरर गुटों का नेट्टोर्क खड़ा कर लिया हाफिज साही दिमाग की उपज है टी आरेट जिसका पूरा नाम है दा रिजिस्टेंट फ्रांट सांती का माहौल इलेक्शन से पहले बना हुआ था काफी दिनों से कोई घटना नहीं हो रही थी छोटी पोटी घटनाओं के लावा जब इलेक्शन में बढ़ चड़के लोगों ने हिस्सा लिया और वोट किया तो हमारे पड़ोसी देश की नींद हराम हो गई और जो लोग जो ग्रूप सिर्फ इस बात का एजेंड़ा जलाते हैं कि भारत का विरोध कैसे किया जाए भारत में असांती कैसे पैदा की जाए तो उन लोगों की सस्टी नेंस पे खत्रा खड़ा हो गया जम्मू के रियासे आतंकी हमले की जिम्मेदारी लेने वाला टीरेफ टेरर ग्रूप असल में लशकर तयबा की हाई टेक आतंकी ब्रिगेड है इस टेरर गोट को बनाने की सबसे बड़ी बजा लशकर के आका हाफे साईद को परदे की पीछे रखने की है जिसमें पाकिस्तान के कोख्यात खोके आईजनसी आईएस आई के जनरलों की बराबर हिस्सेदारी है जब से पाकिस्तान टेरर फंडिंग को लेकर इंटरनेशनल स्टेक पर बेनकाब हुआ तब से नए नाम से आतंकी संगठनों की भरबार हो गई कश्मीर में आतंकी संगठन दर रिजिस्टेंट फ्रंट दो हजार उनीस में सामने आया अनुछे तीन सो सत्तर के खात्मे के बाद डियारेफ एक आउनलाइन यूनिट के रूप में शुरू हुआ डियारेफ का टॉप कमांडर शेक सज्जाद गुल है शेक सज्जाद गुल शिर्णगर के रोजवनी कॉलिनी का रहने वाला है जिस पर जून 2018 में कश्मीरी पत्रकार शुजात बुखारी की हत्या की साज़ेश रचने के आरोप है साल 2023 में यूए पीए कानून के तहर टी आरेफ पर बैन लगा दिया गया टी आरेफ की तरह घाटी में कई आतंकी गुट नाम बदल कर फान उठा रहे हैं जिसमें जमू कश्मीर गजनवी फोर्स और पीपल्स एंटी फासेस्ट फ्रंट के नाम सेनक हिट लिस्ट में टॉप पर है गजनवी फोर्स को जैशे मोहम्मद से फंडिंग मिलती है ये सीधे आतंकी हमला करने की बजाए सोशल प्लाटफॉर्म पर आतंकी नेरेटिव सेट करता है और लोगों को भड़काता है गजनवी फोर्स घुस पैठी आतंकियों के मददगार ओवर ग्राउंड वर्करों का नेट्वर्क भी तयार करता है रियासी आतंकी हमले में इनी ओवर ग्राउंड वर्करों का बड़ा रूल माना जा रहा है मगर सुरक्षा बल की मुस्तैदी और सेना की सक्त निगरानी से आतंकी गुटों की तमाम साजिशे नाकाम हो रही है घाटी में आतंकी बारदातों में भारी कमी प्रमान है कि पाकिस्तान परस दहशत गर्दों का अंत करीब है जम्ब कश्मीर में साल 2018 में 228 आतंकी बारदात अंजाम दी गई थी जबकि 2023 में सर्फ 44 आतंकी हमले हुए साल 2028 में सुरक्षा बल और आतंकीों के बीच जहां 118 एंकाउंटर हुए थी वहीं 2023 में सर्फ 48 मुट्धेड हुई 2018 में आतंकी हमले में जहां 55 लोगों की मौत हुई थी वहीं 2023 में ये आँकड़ा सर्फ 13 तक सिमट गया घाटी में पत्थर बाजी और आए दिन होने वाले बंद अनुचे 370 के खात्मे के साथ ही समाप्त हो गए घाटी में लोटा यही अमन सुकून पाकिस्तान में बैठे आतंकी आखाओं को रास नहीं आ रहा हाली में हुए लोकसवाज चुनाव में हुई बंपर वोटिंग ने भी पाकिस्तानी सेना और उसके पालतू आतंकियों के लिए जोर का जटका साबित हुआ जम्मु कश्मीर की शांती और खुशाली आतंकियों के अंत की शुरुआ थे जाहिर है ऐसे में आतंकी आखाओं की फड़ फड़ाहट बढ़ गई है लेकिन भारत में घुसपैट करने वाले हर आतंकियों की जगा पहले ही तै कर दी गई है वो है जहनु जम्मु के जंगलों में छिप कर बैठे आतंकियों का डेथ वारंट रिलीज हुचका है सेना से सामना होते ही देहशत गर्दों को तफ्न कर दिया जाएका और इस बीच जम्मु कश्मीर में आतंकी हमले को लेकर सियासत होनी शुरू हो गई है आतंकी हमले पर बिपक्ष हमलावर है उदर ठाकरे गुटने सीधा ग्रे मंत्री आमिश्या पनिश्याना साधा और आरोप लगाया कि आमिश्या के कारेकाल में सबसे ज्यादा आतंकी हम हुए हैं देखे रपोर्ट जम्मु कश्मीर में आतंकी हमलों पर सियासत आतंकी हमलों पर विपक्ष हुआ हमलावर विपक्ष का ग्रे मंत्री आमिश्या पनिश्या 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 एक तरफ जम्मु से लेकर कश्मीर खाटी तक सुरक्षा बलों के जवान आतंकियों से लोहा ले रहे हैं जवाबी करवाई में उन्हें मौत के घाट उतार रहे हैं तो दूसरी तरफ इनातंकी हमलों को लेकर सियासत गर्माने लगी है शिफ सेना यूबीटी के संजे राउत ने सीधे सीधे ग्रेह मंत्री अमिश्या पर बड़ा हमला किया वह उत्तर ठाकरे ने जम्मू कश्मीर में हुए हमलों के लिए सीधे सीधे प्रधान मंत्री पर सवाल उठाए सातत त्याना जम्मू मदे खले सुरुआ है आज सुदा बात में आलीले है कि सेयार प्रध जवान अंच्या काफिला वर हला ज़लाने सेयार प्रध जवान शईजा कि उन्से सत्तर कलम काल्या चा दंका हमिश्या वाजवता है पूर्ध तेवा पासुन ही कश्मीर मदे शांतता अजिबात नान लेली नाहीं कश्मीरी पंडिक तंचा घरी दाव शकले नाहीं ये गुर्व मंत्रायन चा अफ़याशा है विशेशता अत्ता परत तना गुर्व मंत्री पंडिलावा अपकी बार वाले कहा गया भी, बार-बार वहां हमले हो रहे, इसके बाउजित अपकी बार वाले वहां जा नहीं रहे है कश्मीर तो उन्होंने पूरिक चुनाव प्रचार दर्मियान एक बड़ा प्रचार किया था, 370 आर्टिकल हमने निकाला उसकी सच्चाई भी क्या है, महीने भी रखी थी सब के सामने, क्या फरक पड़ा है कश्मीर में, जाने तो जा रही है और ये तो व्यस्त है, सरकार की, सरकार हमने कितने बार, तिस्री बार सरकार स्ताफन किया तो तीसरी बार स्ताफन किया जरूर लेकिन आपने आभी आभी किया कि पीछले कितनी दिन में तीसरी बार हमले हुए तो जिम्मेदार कोन है यही नहीं सिर्फ महराश्चु से नहीं बलकि कश्मीर से भी आतां की हमलों पर सियासत हुई जम्मु कश्मीर के पूर्वसी हैं, फारुक अब्दॉला ने एक बार फिर से पांकिस्तान से बात करने की मांग कर दी है फारुक अब्दॉला के पाकिस्तान से बात करने की मांग पर बीजेपी ने उन पर पलतवार किया बीजेपी के कविंद्र गुपता ने कहा कि पाकिस्तान आतंक का मसीह है ये पूरी दुनिया जानती है फारुक अब्दॉला ने आज फिर पाकिस्तान की हिमायत की है और इन अतंक कवादी हमलों पर पाकिस्तान से बात करने की दुबारा से रागलापा है स्वक्षाबल विप्रीत प्रस्तितियों में काम करके जीरो टेल्ट टॉल्नर्स की निती पर काम करते है अपने बलिदान दे करके भी जम्मू कश्मीर को सुदारा है लेकिन जो पाकिस्तान अतंक का मसीहा है पूरा विश्व उसको इस चीज़ के लिए नगारता है तो यह हमेशा से उनके साथ बात करने की मुझे लगता है कि जम्मेवजार व्यक्ति को तो चीवनिस्त रहा है इस परकार की ड्यानमागी नहीं करने का ही आतंकी हमलों को लेकर विपाक्ष सियासत में जुटा है तो सरकार एक्षिन में ग्रहम मंतुराले से लेकर बीएमों तक हर जगा से आतंकियों को निस्तो लाबूद करने के सक्थ निर्देश हैं जम्भू कश्मीत के उप्राजपान ने साफ किया कि जब तक जम्भू कश्मीत की धर्ती से आतंक बार्द का सफाया नहीं हो जाता तब तक सुरक्षा भल और प्रशासन के लोग आर राम नहीं करेंगे